कि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आपको मोबल की स्क्रीन पर इस तरह की का नॉटिपिकेशन आता है यहाँ पर आप देख सकते हैं पर्मिशन एंड टेंपरारी फाइल्स हैज हैव बीन रिमूवेड एंड नॉटिपिकेशन वाथ स्टॉपड तो इसका क्या मत होगा वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिए अब यहाँ पर यही इस तरीके से लिखा रहा है तो यहाँ पर सिंपल सी चीज़ है कि आप जो भी अपनी फोन में एप यूज करते हैं मान लिए अपने फोन में कुछ एप यूज किया और उसको वैसे ही जोड़ दिया एप को बंद किया लेकिन वो बैगराउंड में रन करते है ठीक है तो यही मतलब है कि आपका फोन क्या करता है जो जो बैगराउंड में एप रन होते है बैगराउंड में एप चल रहे होते है तो उसको एक एक करके बंद करता है लेकिन कुछ एप होते है जिसको हमारा फोन बंद नहीं कर पाता है ठीक है तो वो इस तरीके से आपको बताएगा permission and temporary files has been removed one unused app या पे है मेरे एक app को अभी यह जो है बंद नहीं कर रहा है इस वज़े से यहाँ पी यह notification है अब इसके उपर में जैसे क्लिक करता है आपको अब आपको इसे को अपने फोन से अन इस्ट्राल कर दीजे जैसे आप अपने फोन से अन इस्ट्राल कर देंगे आपकी यह जो notification बार है वह यहाँ से हट जाएगे अगर आपको यह आप वीडियो अच्छी लगती है वीडियो समझ में आती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब दरू कीजेए